Hello friends, good evening, welcome to RY nursing classes. तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही important question, most important MCQ, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। मैं वही क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो बार बार रिपीट होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं nursing सिलेबस के, जहाँ से बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहीं से मैं क्वेश्चंस लेके आई हूँ। तो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, जैसे AIIMSPATNA का एग्जाम्स आने वाला है, PPSC staffnurse, DSSB, ESIC, RRB, ये सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the cardinal sign of the body includes the following except. पूछ रहा है इनमें से कौन से चार दिए हैं एक्सेप्ट। ये सब क्वेश्चन पता है nursingofficers के जो एग्जाम्स होते हैं जैसे AIIMSPATNA और एम्स में, ये इस टाइप का क्वेश्चंस बहुत पूछ, एक्सेप्ट करके ये क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो the cardinal sign of the body includes the following, इसमें से आ, सब कार्डिनल साइन है एक को छोड़ करके, तो कौन सा होगा? तो पहले मैं बता दूं कि कार्डिनल साइन क्या होते हैं। हमारे बॉडी में कोई भी इन्फ्लामेशन होता है तो फाइव कार्डिनल साइन होते हैं। कौन कौन से फाइव कार्डिनल साइन होते हैं मैं लिख देती हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Five cardinal sign of body जो होते हैं, कार्डिनल साइन कौन कौन से होते हैं? रिबोर, रेडनेस को बोलते हैं, rubor, calor, increase heat means increase body temperature हो जाता है, ट्यूमर मीन्स स्वेलिंग, स्वेलिंग और डोलोर पेन, और फिफ्थ है फंक्शनलेसिया, इसमें मीन्स होता है loss of function, loss of function. तो ये फाइव कार्डिनल साइन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हमारे बॉडी में जो फाइव कार्डिनल साइन होते हैं कौन कौन से होते हैं? रिबोर होता है जिसका मतलब रेडनेस होता है, फिर कैलोर बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है, ट्यूमर स्वेलिंग होती है, डोलोर पेन होता है और फंक्शनलेसिया लॉस ऑफ फंक्शन होता है। तो इसमें दे रखा है टेम्परेचर, तो इसमें से पूछा है कि कौन, इसमें से तीन है एक्सेप्ट पूछा है, एक को छोड़कर एक नहीं है बाकी तीन है, तो कौन सा नहीं है? तो हार्ट बीट बढ़ता है, ये मैंने बोला है, टेम्परेचर, टेम्परेचर में क्या है कि, अ, ये कैलोर, कैलोर है, ब्लड प्रेशर, जब टेम्परेचर बढ़ेगा, फीवर होगा तो बीपी भी बढ़ेगा, ये भी है, ये भी है, और हार्ट बीट भी है इंक्रीज, जब फीवर होगा तो हार्ट बीट इंक्रीज होता है। ब्लड ग्लूकोज लेवल कहीं नहीं है तो ये नहीं है, मीन्स इसको छोड़ करके ये तीनों कार्डिनल साइन है। मीन्स देखो rubor redness, calor increase heat, tumour swelling, dolor pain, functionless या लॉस ऑफ फंक्शन, ये फाइव कार्डिनल साइन है। ये आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कैसे भी आप इसको याद कर लेना। रिबोर रेडनेस होता है, calor increase heat, tumour swelling होता है, डोलोर पेन होगा जिसकी वजह से बीपी भी, ब्लड, अ, ब्लड प्रेशर लेवल भी, अ, ब्लड प्रेशर लेवल को भी अफेक्ट करेगा, हार्ट बीट को भी अफेक्ट करेगा, लेकिन ब्लड ग्लूकोज लेवल से कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, तो ये नहीं होगा। सी को छोड़ करके ये तीनों है। तो the cardinal sign of the body includes the following except, means C is right answer इसमें होगा, मीन्स ये नहीं होता है, एक्सेप्ट पूछा है तो ये करेक्ट है। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The mode of, uh, transmission of trachoma from one person to other person. Trachoma one person to other person को कैसे फैलता है? तो, uh, देख, uh, कौन सा इसमें आंसर होगा? डायरेक्ट कांटेक्ट से, इनडायरेक्ट कांटेक्ट से, इनोक्यूलेशन से या इट्रोजेनिक से। तो डायरेक्ट कांटेक्ट में जैसे कि क्या क्या आ जाएगा डायरेक्ट कांटेक्ट में? Touching, kissing, contact with body lesions, तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाएगा। इनोक्यूलेशन मतलब होता है इनोकुलेट, जैसे वैक्सीन इनोकुलेट करते हैं तो आप इनोकुलेशन से आप इम्यूनाइजेशन ही समझ लो, कोई भी एंटीजन या पैथोजेंस बॉडी में इंटर कराते हैं, अ, जिस, जिससे एंटीबॉडीज़ डेवलप करने के लिए, तो ये आप इम्यूनाइजेशन से इसका एग्जाम्पल आप समझ सकते हो, इम्यूनाइजेशन से ये, अ, इनोकुलेशन होता है। और एट्रोजेनिक मतलब कोई भी health केयर, अ, वर्कर जो होते हैं वो जैसे hospital में कोई प्रोसीजर किया जा रहा है जिसकी वजह से, अ, कोई इन्फेक्शन हो जाता है, यूटीआई हो जाता है कोई भी, तो ये इट्रोजेनिक में आता है। मतलब कोई प्रोसीजर करने के दौरान अगर कोई इन्फेक्शन हो गया उसकी वजह से तो उसको इट्रोजेनिक बोलते हैं। मीन्स डायरेक्ट कॉन्टैक्ट भी नहीं होगा, इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट, इनोकुलेशन भी आप समझ गए होगे किसको बोलेंगे, इट्रोजेनिक भी पता होगा। तो आंसर क्या होगा? सी, इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट से trachoma one person to another person को फैलता है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ये वही क्वेश्चंस हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से मैंने लिए हैं और ये किसी न किसी एग्जाम्स में आ चुके हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट देखते हैं, the first school of nursing was established by, the first school of nursing किसके द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो मैं पहले एक एक तो मैं बता दे रही हूँ। जो, अ, वर्जीनिया हेंडरसन थी, वर्जीनिया हेंडरसन जो थी वो उन्होंने nursing नीड थ्योरी दी थी। इन्होंने nursing Nursing need theory किन्होंने दिया था? वर्जीनिया हेंडरसन ने दिया था nursing नीड थ्योरी। और ये इसाबेल हैम्पटन, इसाबेल जो हैम्पटन थी, इनका पूरा नाम था इसाबेल, इसाबेल एडम्स हैम्पटन रॉब। ये कौन थी? ये superintendent of, superintendent of nurses, superintendent of nurses at the Johns Hopkins, Hopkins school of nursing. तो ये, ये जो, अ, इसाबेल हैम्पटन थी, ये इनका पूरा नाम था इसाबेल एडम्स हैम्पटन रॉब। ये क्या थी? Superintendent of, uh, nurses at Johns school, Johns Hopkins school of nursing. यहाँ है ये सुपरिटेंडेंट थी। और वर्जीनिया हेंडरसन जो थी वो nursing थ्योरी इन्होंने दिया था। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल, जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी, इनके बारे में तो आप सभी जानते हो, क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। जो, जो, अ, फ्लोरेंस नाइटिंगेल जी थी, इनका जन्म हुआ था बॉर्न इन बारह मई ट्वेल्व मई एटीन ट्वेंटी में फ्लोरेंस सिटी इटली में। इटली जो था वो कंट्री था, इटली एक कंट्री है, वहाँ उस कंट्री में फ्लोरेंस इन, अ, एक सिटी है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था 1820 में और इनका डेथ जो हुआ था, इसीलिए हम हर, अ, हर साल 12 मई को इंटरनेशनल nurse डे मनाया जाता है, बहुत ही, अ, अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है 12 मई को। इंटरनेशनल nurse डे पूछा जाए तो कब होता है इंटरनेशनल nurse डे कब मनाया जाता है? 12 मई एवरी ईयर। और डेथ इनका कब हुआ था? फ्लोरेंस नाइटिंगेल का डेथ हुआ था लंदन में 13 अगस्त तेरह अगस्त 1910 को इनका डेथ हुआ था। फ्लोरेंस नाइटिंगेल बॉर्न कब हुई थी? 12 मई 1820 और फ्लोरेंस सिटी में, इटली कंट्री, इटली में फ्लोरेंस सिटी में इनका जन्म हुआ था और डेथ लंदन में हुआ था तेरह अगस्त उन्नीस सौ दस को। और इनको लेडी विथ लैम्प के नाम से भी जाना जाता है, लेडी विथ लैम्प, ये तो सबको मालूम होगा, lady with lamp, pioneer of nursing, pioneer of nursing और father of nursing, father of nursing और mother of modern nursing, father of modern nursing के नाम से भी इनको जाना जाता है। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो थी वो एक, वो कब से, कब फेमस हुई थी, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। कौन से वॉर के दौरान, ये क्रीमियन वॉर था जो कि अठारह सौ तिरपन से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक हुआ था। और यहाँ पे जो वॉरियर्स थे उनका इन्होंने बहुत ही केयर किया था, बहुत ही सेवा किया था और इसी दौरान ये बहुत ही फेमस हुई थी क्रीमियन वॉर के, वॉर के दौरान, ठीक। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये अक्सर क्वेश्चन, ये जो भी मैं बता रही हूँ सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो साइड ही को मैं लेके आई हूँ तो आठ या नौ क्वेश्चन, लेकिन साइड वाले जो क्वेश्चन मैं बता रही हूँ कम से कम आपके तीस चालीस क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं। तो आप इसको अच्छे से पढ़ो, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो, कैसे भी बस इसको आप याद रखना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो इन, इन ये जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी वो क्रीमियन वॉर अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ छप्पन में हुआ था। वहाँ पे जो वॉरियर्स थे उनका उन्होंने बहुत ही सेवा किया था, इसी दौरान वो बहुत ही फेमस हुई थी। और वो स्टैटिस्टिशियन एंड रिसर्चर भी थी। She was statistician and researcher, researcher भी थी। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने एक बुक लिखा था, उनके बुक का नाम है, बुक का नाम है notes on nursing, notes on nursing. उन्होंने ये बुक लिखा था। और कब लिखा था ये बुक? 1859 में इन्होंने ये बुक लिखा था। और ये, ये क्वेश्चन बार बार बनते हैं कि फर्स्ट जो nursing थ्योरी थी वो किसने दी थी। जो फर्स्ट nursing थ्योरी थी वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने 1860 में दी थी, जिसका नाम था इन्वायरमेंटल थ्योरी, इन्वायरमेंट थ्योरी, जो कि 1860 में फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने दिया था। ये फर्स्ट nursing थ्योरी है, फर्स्ट nursing theory, first nursing theory. तो ये मैंने आपको चारे, चारों, चारों को जो ऑप्शन है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। वर्जीनिया हेंडरसन जो थी वो nursing नीड थ्योरी उन्होंने दिया था वर्जीनिया हेंडरसन ने। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल जी जो थी वो आ, उनका जन्म हुआ था 12 मई 1820 में फ्लोरेंस सिटी इटली में, और उनका डेथ लंदन में हुआ था 13 अगस्त 1910 को। उनको lady with lamp pioneer of nursing, lady with lamp pioneer of nursing and father of nursing के नाम से भी इनको जाना जाता है। और ये क्रीमियन वॉर अठारह सौ तिरपन और अठारह सौ छप्पन में के दौरान के समय इतने साल तक हुआ था। और इसी समय वो uh, जो वॉरियर्स थे उनका उन्होंने बहुत ही सेवा किया था, जिसके दौरान ये बहुत ही फेमस हुई थी। ये एक स्टैटिस्टिशियन और रिसर्चर भी हैं। इन्होंने इनकी जो बुक है नोट्स ऑन nursing इन्होंने 1859 में लिखी थी। और फर्स्ट जो nursing थ्योरी है वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने ही दिया था 1860 में, जिसका इन्वायरमेंटल थ्योरी जिसका नाम है, जो इन्वायरमेंट थ्योरी उन्होंने दिया था फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने 1860 में दिया था। और इन्वायरमेंट थ्योरी को ही फर्स्ट nursing ऑफ थ्योरी बोला जाता है और ये first nursing of theory Florence Nightingale ने दी थी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसाबेल हैम्पटन, मैं मैंने बताया इनका पूरा नाम इसाबेल एडम्स हैम्पटन रॉब था। ये superintendent of nursing nurses at Johns Hopkins school of nursing यहाँ पे सुपरिटेंडेंट थी। और ये जो इसका, ये तो मैंने साइड वाले बताए हैं, और इसका क्या जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा तो आपको अब तक तो पता ही चल ही गया होगा। इसका आंसर है Theodore Flight Fliedner. The first school of nursing was established by Theodore Fliedner. ठीक है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। आई मैं इसको एक बार थोड़ा अरेंज कर देती हूँ, मुझे लग रहा है ये, हाँ अब सही है, आपको अच्छे से विजिबल हो रहा होगा। तो ठीक है, ये आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मैं एक बार सारा दिखा देती हूँ, मुझे लग रहा है विजिबल नहीं था। ये मैंने फर्स्ट क्वेश्चन बताया, five cardinal sign rigor, calor, tumour, dolor and functionalia है। तो और इसका, इसका, इसका जो राइट आंसर होगा सी, एंड थर्ड का राइट आंसर, सेकंड का राइट आंसर होगा इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट से फैलता है। और नेक्स्ट है इसका मैंने बता दिया, समझा दिया, आप इसको देख लो। इसका आंसर है थियोडर फ्लाइटनर। और नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the immunity that is transfer from the maternal antibodies to foetus transplacentally and to infant through breast milk to protect them till their own immune system matures to the function is a kind of. मैं एक बार और क्वेश्चन पढ़ दे रही हूँ। The immunity that is transfer from the maternal antibodies to foetus, maternal antibodies to foetus transplacentally ड्यूरिंग, uh, जब प्रेग्नेंट होती है उस दौरान प्लेसेंटा के through, and to infant through breast milk या breast milk to protect them till, uh, their own immune system matures to function is a kind of. तो इसका आंसर है पैसिव इम्यूनिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बार बार बनते हैं। मैं इसको अलग से सेपरेट क्लास लूँगी, इम्यूनिटी, uh, इम्यूनिटी का मैं पढ़ाऊँगी इसको अलग से। तो इसका आंसर है passive immunity. Next, uh, when instructing a patient about proper diet, which among the following would be considered as complete protein? तो कंप्लीट प्रोटीन ये तो सबको मालूम होगा, एग में कंप्लीट प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए डेली एक अंडा खाया करो, ठीक। नेक्स्ट है following, uh, following are the clinical feature of organophosphorus poisoning except. इसमें ऑर्गेनो, पहले तो जान लो ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग क्या होता है। तो ये एक, अ, ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग क्या है कि ये इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड के लिए खेतों में यूज़ करते हैं, या फिर, अ, इसको, अ, जैसे कि जाने अनजाने में अगर, अ, कोई कंज्यूम कर लेता है तो क्या होता है कि ये बहुत ही डेंजरस है, पॉइजन है, और ये क्या करता है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता है, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता है और बहुत ही डेंजरस जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को बहुत बैड इफेक्ट करता है। तो इसमें क्या होता है कि, अ, ये क्या करता है, ये, अ, डीएक्टिवेट कर देता है स्ट्रेस एंजाइम, जो, अ, कॉलिन, एसिटाइल कोलिनेस्टरेज एंजाइम होता है, इनहिबिट करता है, it inhibit acetyl cholinesterase, और फिर ये क्या करेगा, A C H acetyl choline increase हो जाता है बॉडी में, जिसकी वजह से ये क्या करेगा, ये cause cholinergic syndrome, cholinergic syndrome. और कॉलिनर्जिक सिंड्रोम में कौन-कौन से साइन एंड सिम्टम्स आते हैं एक बार मैं और एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये बहुत ही डेंजरस है जो कि इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड के लिए यूज़ होता है ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग। तो ये हमेशा क्वेश्चन पूछता है इसका एंटीडोट, तो एट्रोपिन होता है, ये तो सबको मालूम होगा। ऑर्गेनोफॉस्फोरस का जो एंटीडोट होता है ये एट्रोपिन होता है, ये ट्रीटमेंट के लिए इसको यूज़ करते हैं। ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता है और क्या करता है ये, अ, it inhibit acetyl cholinesterase enzyme को, और जिसकी वजह से एक्यूमुलेट हो जाता है एसिटाइल कोलिन, और इसकी वजह से क्या होगा ये, अ, कॉज कॉलिनर्जिक सिंड्रोम। इसमें पहले तो मैं बता देती हूँ, अ, नर्वस सिस्टम का, मैं, अ, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम ये सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक के बारे में बता देती हूँ। जो सिम-, अ, इसको समझ लोगे तो ये कॉलिनर्जिक, कॉलिनर्जिक सिंड्रोम में कौन-कौन से, अ, सिम्टम्स आएंगे ये भी आप समझ लोगे। तो ये, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सिम-, सिम्पैथेटिक sympathetic sympathetic nervous system जो कि कॉलिनर्जिक के अगेंस्ट काम करता है, इसको एंटी कॉलिनर्जिक भी बोलते हैं, इसलिए एंटी कॉलिनर्जिक। या फिर ये flight and flight and fight response, ये स्ट्रेस में काम करता है, ये स्ट्रेस में काम करता है। इसमें क्या होता है, इसमें आ, क्या सिम्टम्स आते हैं, आप अपने ऐसे ही समझ लो कि अगर कोई इंसान स्ट्रेस में होता है तो क्या होता है, तो हार्ट बीट इंक्रीज हो जाता है। कोई स्ट्रेस में होगा तो हार्ट बीट इंक्रीज हो जाएगा, और क्या होगा, बीपी इंक्रीज हो जाएगा, हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा, बीपी इंक्रीज हो जाएगा, प्यूपिल जो है वो डायलेट हो जाएगा, प्यूपिल डायलेट हो जाएगा, रिस्पायरी रिस्पायरेटरी रेट इंक्रीज हो जाएगा, हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा, बीपी इंक्रीज हो जाएगा, रिस्पायरेटरी रेट इंक्रीज हो जाएगा, प्यूपिल डायलेट हो जाएगा, और और क्या होगा, ब्रोंकियल सिक्रीशंस जो है वो डिक्रीज हो जाएंगे। जो ब्रोंकियल सिक्रीशन है, ब्रोंकियल सिक्रीशन सिक्रीशन डिक्रीज हो जाएंगे, और एचसीएल डिक्रीज हो जाएगा, सलाइवा डिक्रीज, सलाइवा नहीं आएगा, मुंह सूख जाता ना इंसान स्ट्रेस में रहेगा, मुंह सूख जाएगा, भूख नहीं लगता है, भूख नहीं लगेगा, और पेरिस्टालसिस मूवमेंट जो है वो कम हो जाएगा, मीन्स डाई वो कॉन्स्टिपेशन होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा। तो ये जो है sympathetic nervous system, sympathetic nervous system cholinergic के अगेंस्ट ही काम करता है, तो इसको सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एंटी कॉलिनर्जिक भी बोलते हैं, जो कि एंटी कॉलिनर्जिक इफेक्ट लाता है, फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स। और ओवरऑल समझो तो ये स्ट्रेस में काम करता है। और स्ट्रेस आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, सोचोगे कि हाँ स्ट्रेस में क्या क्या होता है, तो ये सारे सिम्टम्स स्ट्रेस में होते हैं। खुद से भी सोचोगे तो हाँ आपको लगा, हाँ ये होता है स्ट्रेस में, ये होता है, ऐसा हो सकता है, तो ये सब स्ट्रेस में ये सिम्टम्स आते हैं। हम्म, आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो। और इसके अगेंस्ट है, दूसरा है सिम्पैथेटिक और दूसरा है ये है सिम्पैथेटिक और दूसरा है पैरासिम्पैथेटिक सिम्पैथेटिक। तो ये इसको कॉलिनर्जिक भी बोलते हैं, कॉलिनर्जिक इफेक्ट लाता है, कॉलिनर्जिक। और ये हैप्पीनेस में काम करता है, हैप्पीनेस। तो इसमें क्या, इसके जस्ट अपोजिट सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि इसमें जो जो भी इसमें इंक्रीज हो जाएगा, इसमें डिक्रीज हो जाएगा। जैसे हार्ट बीट, अगर इंसान खुश रहता है आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो हार्ट रेट भी नॉर्मल रहेगा, बीपी भी नॉर्मल रहेगा, रिस्पायरेशन भी नॉर्मल रहेगा, पिन पॉइंट प्यूपिल, जब इंसान टेंशन में होता है प्यूपिल डायलेट हो जाता है, और जब खुश होता है तो सब कुछ नॉर्मल रहता है। हाँ, लेकिन बहुत ज़्यादा खुशी हो जाती है तो इंसान जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट है, इसमें तो कॉन्स्टिपेशन पेरिस्टालसिस मूवमेंट्स इंक्रीज इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से डायरिया हो सकता है, भूख भी, खुशी में भूख भी लगता है ना, तो इसमें तो स्ट्रेस में इंसान है तो भूख नहीं लगेगा, लेकिन अगर खुश है तो एपेटाइट होगा, ज़्यादा भूख लगेगा, सलाइवा सिक्रीशंस भी बढ़ जाता है। हम्म, तो ये जस्ट इसके अपोजिट सिम्पैथेटिक में मैंने क्या बताया है, ये एंटी कॉलिनर्जिक कॉलिनर्जिक के अगेंस्ट काम करता है और फ्लाइट और फाइट रिस्पॉन्स जो कि स्ट्रेस में काम करता है। और स्ट्रेस इंसान स्ट्रेस में आता है तो कौन कौन से सिम्टम्स आएंगे, इससे आप समझ लो, खुद से भी सोचो कि स्ट्रेस होता है तो क्या क्या सिम्टम्स आ सकते हैं, तो ये सारे सिम्टम्स आएंगे। और जस्ट इसके अपोजिट है पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम। पैरासिम्पैथिक जो कि कॉलिनर्जिक इफेक्ट करता है, जो कि हैप्पीनेस में काम करता है। और आप खुद से सोचो हैप्पीनेस में अगर इंसान खुशी में होता है तो क्या क्या सिम्टम्स आ सकते हैं। क्या क्या आप खुश होते हो तो क्या आपका हार्ट बीट बढ़ जाता है, क्या बीपी बढ़ जाता है? ऐसा नहीं होता। आप खुश होते हो तो सब कुछ नॉर्मल रहता है, सब अच्छे से, भूख भी खूब लगता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आप इस जस्ट जो मैंने सिम्पैथेटिक सिम्पैथेटिक एंटी कॉलिनर्जिक इसको बोलते हैं, फाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स जो कि स्ट्रेस में काम करता है, इसका मैंने जो सिम्टम्स बताया है जस्ट इसका अपोजिट होता है पैरासिम्पैथिक, जिसको कॉलिनर्जिक बोलते हैं, जो कि हैप्पीनेस में काम करता है। तो ये क्या पूछ पूछा है कि following are the clinical features of organophosphorus poisoning. जो ऑर्गेनोफॉस्फोरस एक पॉइजन ही होता है, अगर ये कंज्यूम कर लेता है कोई इंसान, सुसाइड के पर्पज़ से भी ले लेता है, अगर ये कंज्यूम कर लेता है तो मतलब इतना आप जान लो ये इंसेक्टिसाइड के लिए काम किया जाता है। हाँ, तो अगर ये कंज्यूम कर लिया तो ये ब्लड ब्रेन बैरियर को बैरियर को क्रॉस कर देता है और जो कि बहुत ही डेंजरस है। और ये क्या करेगा, it inhibit करेगा एसिटाइल कोलिनेस्टरेज एंजाइम, जिसको इनहिबिट करके एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ा देगा और जो कि कॉलिनर्जिक इफेक्ट लाएगा, कॉलिनर्जिक सिंड्रोम। और कॉलिनर्जिक सिंड्रोम में क्या क्या आएंगे, ये सब आएंगे, means heart rate heart rate decrease हो जाएगा, बीपी डिक्रीज हो जाएगा, रिस्पायरेटरी रेट डिक्रीज हो जाएगा, सलाइवेशन सलाइवेशन होगा, और क्या होगा, कौन जस्ट इसका अपोजिट है, डायरिया, पिन पॉइंट प्यूपिल, इसमें उसमें डायलेट हो रहा था, इसमें पिन पॉइंट प्यूपिल। तो इसमें सब ये सारे सिम्टम जस्ट इसका सिम्पैथेटिक का स्ट्रेस में काम करता है और पैरासिम्पैथेटिक हैप्पीनेस में। सिम्पैथेटिक एंटी कॉलिनर्जिक इफेक्ट करता है और पैरासिम्पैथेटिक कॉलिनर्जिक इफेक्ट करता है, जस्ट इसका अपोजिट है। तो इसमें क्या सिम्टम्स पूछा है, अगर ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग हुआ है तो कौन कौन से सिम्टम्स, तीन है लेकिन एक नहीं है, तो कौन कौन से सिम्टम्स मैच कर रहा है, इससे कॉलिनर्जिक सिंड्रोम करता है, ये करता है ना ये, और एसिटाइल कोलिनेस्टरेज जो है उसको इनहिबिट करके ये क्या करता है, कॉलिनर्जिक सिंड्रोम। और कॉलिनर्जिक सिंड्रोम में कौन कौन से आएंगे, ये जो हैप्पीनेस में काम करता है, ये सारे सिम्टम्स आएंगे। मेन सलाइवेशन भी होगा, pin point pin point pupil भी होगा, ब्रोंकोस्पाज्म भी होगा, लेकिन हाइपर वेंटिलेशन नहीं होगा। तो ये तीनों तो होंगे लेकिन ये नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, इसके अकॉर्डिंग एक्सेप्ट पूछा है ना, तो ये ये जो एक्सेप्ट करके क्वेश्चन पूछता है ना, ये थोड़ा कंफ्यूज करता है, तो आप इसको ध्यान में रखना। और इसका जो एक्सेप्ट पूछा है तो एक नहीं है बाकी तीन है, तो ये हाइपर वेंटिलेशन नहीं होता है।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, आप लेना होगा स्क्रीनशॉट ले लो। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आई हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये किसी न किसी एग्जाम्स में आ चुके हैं क्वेश्चंस और यहाँ से बार बार क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सब। तो आप इसको अच्छे से समझना क्वेश्चन तो खुद को भी इवेलुएट करो क्या आपको आते थे ये क्वेश्चन, आपके, आपने कितने, जो भी जितने भी मैंने, मैं क्वेश्चन लेकर आई हूँ ये आपको मालूम था नहीं मालूम था, आप पढ़ो, खुद को इवेलुएट करो कि आपको कितने, कितने का आप आंसर दे पा रहे हो। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। ये, ये मैं, मैं तो बस सात आठ क्वेश्चन लेके आती हूँ, लेकिन जो साइड वाले बताती हूँ कम से कम तीस चालीस क्वेश्चन मैं आपका डेली प्रिपेयर करवा रही हूँ, डेली तैयार करवा रही हूँ। तो आप अच्छे से पढ़ाई करो। और मैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन कल लेकर आई हूँ, आऊँगी नेक्स्ट क्वेश्चंस। अब चलो तब तक के लिए थैंक यू। अगर आपको बेनिफिट मिल रहा है तो दूसरों को भी दो, दूसरों को शेयर करो और लाइक करो, सब्सक्राइब करो। जो नए हैं वो भी सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए thank you, thank you very much. अब नेक्स्ट क्वेश्चन कल मैं लेकर आऊँगी। Thank you very much.